करें है अब आई हम बात करते हैं ब्रिश्राश्य के जातकों के लिए जो ब्रिश्राश्य के जातक है उनके लिए आज का दिन कैसा रहने वाला लगा है आज आप क्या करेंगे किस प्रेड में नुकरी करेंगे सारी वाता हैं आपको बताने वाले हैं और धन-धन के सुख कैसा रहेगा है साद आप आपको बताने वाले हैं भूमी भून से क्याल आप मिलेगा जदी आपका कहीं लिटिकेशन चला या कहीं किसी प्रकार की कोई प्राब्लम चल रही है तो उक कैसे हल होगा इसके बारे में भी आजमाब को बताने वाले हैं और रोग शत्रू की सिती क्या रहेगी धन-धान की सि क्या रहेगा मित्रों से क्या सभलता मिलेगी महिला मित्रों का क्या सहयोग रहेगा इस सारी बात है जमापको बताने वाले हैं इसके साथ हम आपको बताएंगे कि आज आपको उपाय क्या करना है आपको साधानिया क्या बरतनी है और आपके लिए आज का सुब अंक क्या रह आज का दिन थोड़ा सोतार चुड़ा का हो सकता है आपका मन अग्यात कारणों से तनाव में हो सकता है तो तनाव से बचने की जुरुत है और अपने माली हाल ठीक करने के आउशकता है जो आपकी जिम्यदारियां है उसको भली बात निर्वाह करें क्योंकि आप चोटी- आप विदेश शात्रा के लिए स्कूल में कॉलेज इनिवर्शेटी बढ़ने के अगरा प्लांग करने हैं विदेश में तो आज आपकी यह मनों कामना पूर्ण होते हुए देख रहे हैं इच्चित जगह पर आपका प्रवेश हो सकता है नहीं तरह के कारे हो सकते हैं वह आ राय ले के करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा जदि आप अपने हल्थ को ले करके चिंतित ना हो आपका हल्थ और वेत्ध दोनों में प्रिद्धी होगी जदि आप कोई कहान ने लिखना चाहते हैं फिल्म बनाना चाहते तो इसके लिए आज को दिन आपका पहुत रही होगे परिवार और दायतों को पूर्ण करने में सफल रहेंगे परिवार में सुभकर होने से इस अंतर्प्र रहेगा अपने ग्यान के बात वाद माने के बात माने और करने की जूरत है भावनाओं पर नियंत्रा डखें भावेश में आके किया के कारे आपको नुक्सान पहुंचा सकता है पत्नी से संबंद बड़े मदूर रहेंगे बच्चों से भी संबंद मदूर रहेंगे भागे साज आपके सारे कारे शंपन होते हुए लिख रहे हैं और बिडेश यात्रा का भी योग बन रहा है आज आपको सवधानी के अबरतनी है सवधानी ये बरतनी है कि इमोशन समा के कोई नेड़े न ले आज आपको उपाय क्या करना है उपाय करना है कि भगवान भोले नाथ के अराधना करे ओम नमस्युवाय मंत्र का जब करें और करें आपको उपाय करना है